सिंपल सी बात करूंगा कि आप इस क्लास को देख के सोचेंगे कि यार ये चैप्टर समझ नहीं आया तो फिर दिक्कत होगी। आपको प्रीवियस क्लास देखनी ही देखनी पड़ेगी। आप जब भी कोई चैप्टर स्टार्ट करें, स्टार्टिंग से क्लास लीजिए, आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। मैं स्टार्टिंग में बोल देता हूं कि दूसरे चैप्टर से लिंक है या नहीं। ये चैप्टर किसी चैप्टर से लिंक नहीं है, इंडिविजुअल चैप्टर है, तो स्टार्टिंग से देखोगे तो डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। सर लास्ट क्लास के अंदर हमने क्या देखा था सर, प्रोसेस क्या होता है। प्रोसेस का मतलब होता है जब भी हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो एक ही जगह नहीं बनता, वो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट में बनता है। तो अब हर जगह जाने पे अपना अलग अलग प्रोसेस, अलग अलग कॉस्टिंग होता है, जो कि हमने समझा था। इसके बाद हमने देखा सर process account के बस फॉर्मेट बेसिकली है, ये भी पी एंड एल के टाइप का ही, जितने भी खर्चे होंगे सब इस साइड में दिखाएंगे, बस एक यूनिट का कॉलम एक्स्ट्रा बन गया, अमाउंट लिखेंगे, और जो नॉर्मल लॉस होगा, एबनॉर्मल लॉस होगा या वेट लॉस होगा वो बाय में आएगा, जो स्टॉक बच जाएगा वो क्लोजिंग होगा, और कुछ जब यहां से माल तैयार होगा तो ये प्रोसेस इसमें पहुंच जाएगा। सर मतलब यहां से माल तैयार होके जैसे ही तैयार होगा वो यहां पहुंच जाएगा आपका। तो आप ये चीजें देख सकते हैं। फिर इस प्रोसेस में मटेरियल, लेबर, ओवरहेड लगेगा और उसके बाद फिर नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस। इस बेसिस पे हमने एक क्वेश्चन भी किया था और ये पूरा क्वेश्चन मैंने करके दिखाया था। हालांकि इस क्वेश्चन में प्रोसेस वन बोला था लेकिन हमने दोनों करा था। इसके बाद फिर एक क्वेश्चन और किया था हमने लास्ट क्लास के अंदर, जिसके अंदर हमने नॉर्मल वेट लॉस वाला कॉन्सेप्ट देखा था, बताया था कि वेट लॉस के केस में उसको स्क्रैप नहीं किया जाता। अब मेरे दिमाग में ना कल से एक क्वेश्चन चल रहा है सर, क्या क्वेश्चन चल रहा है कि सर लॉस कैसे बिक पा रहा है, लॉस कैसे बिक रहा है। अब लॉसेस की बात करें सर, लॉसेस हमारे दो तरीके के लॉसेस होते हैं और गेन भी दो तरीके के। क्वेश्चन चल रहा है सर, सर लॉस कैसे बेच रहे हैं सर? सर ये कहां बताया आपने नॉर्मल लॉस बिक गया इतने रुपए का। होता जनरली क्या है, मैं आपको एक छोटे छोटे एग्जांपल लेके समझाता हूं। लॉस को दो पार्टीशन में बांट दिया गया है सर। सर दो पार्टीशन कौन सा हो गया, एक हो गया हमारा नॉर्मल लॉस, एक हो गया नॉर्मल लॉस और एक हो गया हमारा एबनॉर्मल लॉस। ठीक है, हम एक बहुत छोटे से एक एग्जांपल लेते हैं और नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस को हम समझते हैं। ठीक है, मान लेते हैं हम एक बिजनेस ऐसा करते हैं, सपोज करो हम एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं।
और जो बिजनेस है वो मान लो एग का बिजनेस है, मतलब मेरा एग सप्लाई का काम है। और आपको पता होगा, आप सभी ने देखा होगा, इनफैक्ट हर बच्चे ने देखा होगा, एग ना, एग की ना कुछ लोग क्रेट बोल देते हैं, कुछ लोग ट्रे बोल देते हैं, ठीक है ना। तो एक ट्रे में आता है, तो एक बताओ ट्रे के अंदर कितने पीस होते हैं, किसी को पता है? बताओ जल्दी, एक ट्रे में कितने पीस होते हैं एग का, बताओ। देखते हैं कि बच्चों को पता है नहीं पता। जरूरी नहीं है कि खाना ही है, वैसे पता होना चाहिए। आ, सबसे पहले तनीषा ने बताया सर तीस होते हैं, तीस होते हैं, यानी हर सभी के घर में ट्रे के ट्रे अंडे आ रहे हैं, फिर इसका मतलब यानी तीस पीसेस होते हैं। अब एक अंडे का नॉर्मली जो कीमत होता है वो कीमत होता है मान के चलो सात रुपए, आठ रुपए, जो भी सात रुपए, पांच रुपए, छह रुपए होता है। हम प्राइस पे बात नहीं करते, हम लॉस की बात कर रहे हैं। लॉस प्राइस के टर्म्स में नहीं होता, लॉस जो होता है वो क्वांटिटी के टर्म्स में होता है मेनली, ठीक है ना। सर रिसेंटली ज्वाइन क्या करें, कैसे करें, फिर कहाँ से स्टार्ट करें, मैं उन सभी पे आज लास्ट में ही कॉस्ट को कैसे किया जाए मैं क्लास एंड होते ही मैं बता दूंगा, ठीक है। सात रुपए का बता रहे हैं बच्चे, सर सात रुपए का खाता हूं मैं, सात रुपए का अंडा है, ओके। चलो अब हो, हुआ ऐसे, मान लो मैं, अब ऐसे तो है नहीं, अब एग का क्या होता है, मैं जितना ज्यादा होलसेल में लाऊंगा तो उतना ही मैं होलसेल अच्छे रेट में बेच पाऊंगा। मुझे बेचना है, ये सेल करना है किसी दुकानदार को, दुकानदार को मुझे सेल करना है। तो अब ये मान लेते हैं कोई दुकानदार है जिसको मुझे बेचना है, ये दुकानदार है जिसे मुझे बेचना है, ठीक है ना। अब दुकानदार को मुझे सेल करना है अंडे। जब एग मुझे दुकानदार को सेल करना है तो मैं एग लेके आता हूं ट्रे के फॉर्म में, और मान लेते हैं एक ट्रे लाके मैं बेच रहा हूं, एक ट्रे, वैसे तो मैं बहुत सारे ट्रे खरीदूंगा लेकिन एक ट्रे लाके बेच रहा हूं। तो मेरे साथ होता क्या हैपनिंग है, जब भी मैं पीछे से खरीद के लेके आता हूं दूर से, तो मैं जब भी लेके आता हूं तीस अंडे को, तो मैं तीस अंडे लाने में कामयाबी नहीं होता, क्योंकि रास्ते में जब लेके आता हूं तो एक अंडा हर बार टूट ही जाता है, एक अंडा टूट जाता है। और ये एक बार की कहानी नहीं है, हर बार की कहानी है, एक अंडा टूट ही जाता है मेरे से, एक ट्रे में एक अंडा। अब ऐसा नहीं है कि जब एक अंडा टूट गया तो मैं बोलूंगा भाई अब तेरे को तो उनतीस ही मिलेगा, ऐसा नहीं है। उसको मैं तीस पूरे करके दूंगा, लेकिन फिर दूसरे ट्रे में से एक अंडा डाल के दे दूंगा उस टाइम पे, उसको पूरे करके दूंगा। एक अंडा हर बार टूट जाता है, यानी one egg, one egg every time क्या होता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है किसी रीजन से। अब टूटने का मतलब है सिर्फ वो ब्रेक हो रहा है, टूट रहा है।
अब जहां पे मैं एग को सप्लाई करता हूं, अब ये जब टूट गया तो ये कहानी मेरे साथ जो होता है तीन सौ पैंसठ दिन होता है कि मैं लेके आता हूं, कितना भी बचाते चलूं तो कभी इधर लग गया कभी इधर लग गया, तो एक अंडा मेरा खराब होना ही होना है। तो ऐसे लॉसेस जिसको मैं टाल ही नहीं सकता। अब मैंने बहुत कोशिश करा कि इसको ऐसे पेटी में बंद करके लाऊं या फिर इसको बहुत आराम से लेके आऊं, फिर भी कहीं ना कहीं एक अंडे का नुकसान हो रहा था। तो इस लॉस को कभी टाला ही नहीं जा सकता, मतलब मैं चाह के भी इस लॉस को कम नहीं कर पा रहा हूं। तो ऐसे लॉसेस को पता है क्या बोलेंगे, इस लॉस को बोलेंगे हम नॉर्मल लॉस। इस लॉस को कौन सा बोलेंगे, normal loss, which can not avoid, जिस लॉस को अवॉइड नहीं किया जा सकता उसको बोलते हैं नॉर्मल लॉस। अब जो अंडा टूट जाता है ना, तो नॉर्मली मैं होलसेल में सप्लाई पांच रुपए का अंडा करता हूं, लेकिन मैंने कोई जो अंडे का काम करता है, जो ऑमलेट वगैरह बेचता है, तो उसको मैंने बोला भाई मेरे पास ना डेली के अंडे टूटे हुए होते हैं और मेरे पास तीस से चालीस अंडे टूट जाते हैं डेली के, यानी तीस चालीस ट्रे बेचता हूं तो तीस चालीस अंडे टूट जाते हैं। आप तो ऑमलेट बनाते हो, तो आप एक काम करो ना, ये अंडा खरीदोगे क्या? तो वो क्या करेगा कि हाँ डेफिनेटली मैं वो अंडा खरीद सकता हूँ, क्योंकि उसका काम ही है। जो अंडा मैं पांच का बेचता हूं उस अंडे को मैं बहुत कम कीमत पे बेच दूंगा, यानी मैंने एक रुपए में बेच दिया। तो जो अंडा है, जो अंडा है, जो अंडा टूटा हुआ है, टूटा हुआ अंडा है, इस अंडे को वैसे तो नॉर्मल लॉस हो गया, लेकिन इस एग को कितने में मैं बेच पा रहा हूं, एक रुपए में। तो पहला मेरे दिमाग में जो क्वेश्चन आया था, क्या नॉर्मल लॉस को बेचा जा सकता है? तो सबसे पहले नॉर्मल लॉस का मतलब क्या है, हमारे सामान का लॉस हो जाना, और वो हर बार होता है। क्या उसको बेचा जा सकता है? मैंने एक उदाहरण के एग्जांपल से समझाया, अभी देखा आपने कि इसको बेचा जा सकता है। तो नॉर्मल लॉस जो बेचा जाता है नॉर्मली हाई प्राइस पे नहीं बेचा जा सकता, वो बहुत ही कम प्राइस पे बेचा जाता है, यानी बहुत नॉमिनल प्राइस पे, ताकि सामने वाला मना ही ना कर पाए उसको खरीदने से। ठीक है। दूसरा, अब कई बार ऐसा होता है कि जब मैं सामान लेके आता हूं तो ऐसा नहीं कि महीने हर महीने, पांच या छह साल में एक आध बार एक्सीडेंट का भी पॉसिबिलिटी हो जाता है। तो जब एक्सीडेंट होता है तो उस केस में मेरे पास जितने भी एग होते हैं वो सारे के सारे एग, जितने भी एग है वो पूरा 90% इसमें से मेरा एग क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है। अगर मैंने कोई लापरवाही करा और मैं गाड़ी पे लेके आ रहा हूं, कोई एक्सीडेंट हो गया, ऐसा हमेशा नहीं होता, आठ दस साल में कभी हो गया तो हो गया, इस तरीके से मेरे साथ दुर्घटना हो जाती है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि इस लॉस को, जो कि हमारा मतलब रेयर होता है, इस लॉस को आप अवॉइड कर सकते हो अगर आप कॉन्शियस रहो और आप बहुत सावधानी से चलो तो अवॉइड किया जा सकता है। तो ऐसे लॉस को हम क्या बोलेंगे सर, एबनॉर्मल लॉस बोलेंगे। क्या एबनॉर्मल लॉस भी बेचा जा सकता है? तो सेम अगर सवाल है कि मेरे यहाँ पे पहले वाले केस में एक अंडा खराब हो रहा था, यहाँ मान लो पच्चीस अंडे खराब हो गए मेरे, तो ये लॉस तो एबनॉर्मल है, तो पच्चीस अंडे को भी तो मैं बेच सकता हूं उस ऑमलेट वाले को। तो बताओ जो पच्चीस अंडे को मैं बेचूंगा उसको मैं किस रेट पे बेचूंगा? नॉर्मली नॉर्मल जब लॉस होता था तो एक अंडा मेरा खराब हो रहा था, एक अंडा, तो उसको मैं किस रेट पे बेच रहा था साहब, एक रुपए का। अब एबनॉर्मल लॉस के केस में मैं उसको कितने रुपए में बेचूंगा? मैं बताओ कितने रुपए में बेचूँगा? एक रुपए में बेचेगा, मैं बेचने की बात कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं लॉस को निकालूँगा तो लॉस हमारा जो निकलेगा वो एक्चुअल प्राइस के हिसाब से लॉस होगा। आप समझना बात को, नॉर्मल लॉस के केस में ना हम ये लॉस कस्टमर पे शिफ्ट कर देते हैं। अगर मुझे वहाँ से पीछे से पाँच रुपए का एक अंडा पड़ता है और मैं एक रुपए एक अंडे पे कमाना चाहता हूँ तो मैं छह का नहीं बेचूँगा, मैं छह रुपए से थोड़ा एक्स्ट्रा बेचूँगा, क्योंकि एक अंडा खराब भी तो हुआ है। तो इसका मतलब मैं क्या कोशिश करूँगा कि भैया मैंने डेढ़ सौ रुपए का लाया है और डेढ़ सौ रुपए में मेरे पास तीस अंडे नहीं है, मेरे पास सिर्फ कितने अंडे हैं सर, मेरे पास उनतीस अंडे बचेंगे, तो उसके हिसाब से कॉस्टिंग होगा, ठीक है ना। तो इस एग्जाम्पल में हम सिर्फ ये समझ पाए, छोटा सा पॉइंट बस समझाएँ, what is the normal loss और what is the abnormal loss. Normal loss वो होता है जो कि रेगुलर बेसिस पे होता है, एबनॉर्मल लॉस वो होता है जो कि कभी-कभी होता है। ऐसा ही हमारा एबनॉर्मल गेन भी हो सकता है, तो गेन वाले टॉपिक में हम गेन सीखेंगे, अभी तो सिर्फ लॉस की बात करते हैं। नॉर्मल लॉस को भी बेचा जा सकता है, एबनॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस हमेशा फिलहाल के लिए यह समझना कि एग्जामिनर आपको हमेशा देगा क्वेश्चन के अंदर, एबनॉर्मल लॉस ऑलवेज आपको फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि एबनॉर्मल लॉस को बियर आपको ही करना है, नॉर्मल लॉस कस्टमर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है हमारा, ठीक है ना। आ, सर क्लास में शुरू क्या, मेरे पास तो मैसेज ही नहीं आया, अभी रिफ्रेश करके ज्वाइन किया है मैंने, अभी जस्ट मैंने स्टार्ट ही किया है, अभी जस्ट मैंने स्टार्ट किया है। तो आप एक बार ना थोड़ा सा कॉन्शियस रहिए शेड्यूल के। अब मैं, अब ये मेरे लिए ना एक मैसेज आपके पास नहीं जाना मेरे लिए ड्रॉबैक है कि मैसेज नहीं जा रहा, और एक मैं सोचता हूँ यार अच्छा है मैसेज नहीं जा रहा, मैं पंचुअल हो जाऊँगा कि भाई अगर मैंने सात बजे क्लास बोला है तो सात बजे स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि फिर बच्चे सात बजे के बाद वेट करेंगे नहीं। तो चलो कोई नहीं, जो क्लासेस है वो ऑन टाइम स्टार्ट हो जाएगी, ये भी अच्छा है। बाकी मैसेज कई बार बहुत सारी चीजें अपडेशन में है, उस वजह से आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाता। अगर नोटिफिकेशन क्लोज कर रखा हो, देखो मैं दिखाता हूँ, मैं, मेरे पास तो आया होगा। मैं एक कोर्स ना खुद भी खरीद के मैं देखता हूँ कि बच्चों को कैसा लग रहा होगा। तो अभी देखो यहाँ पे process account का लाइव क्लास आपको अगर दिख रहा हो तो मेरे पास आया है कि process account का सात बज के नौ मिनट पे स्टार्ट हो गया है। तो कई बार आप भी यहाँ पे देखो, आपको नोटिफिकेशन कहाँ चेक करना है, ये बेल, ये घंटी देख रहे हो यहाँ, इस घंटी पे क्लिक करके चेक करो। अब आप सभी बच्चे इस घंटी पे चेक करके क्लिक करना और मुझे बताना सर इसके अंदर अगर आया है तो आपके या तो आ, फोन साइलेंट रहा होगा या फिर कुछ नेटवर्क इशू हो सकता है। अगर यहाँ नहीं आया है किसी बच्चे का तो मुझे जरूर बताना, तो फिर इशू है, फिर आपके मतलब के करवाना पड़ेगा, ठीक है। सर लाइव क्लास नहीं चल रही, चल रहा, हम लाइव में तो हैं अभी। हम्म।
यहां तक चलिए बताइए, नॉर्मल लॉस एबनॉर्मल लॉस का सिर्फ और सिर्फ मीनिंग मैंने समझा है और कुछ नहीं, ओनली मीनिंग समझाया है, नथिंग, और कुछ भी नहीं। कुछ बच्चों को आ रहा है, नहीं आ रहा है, चलिए वो तो टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है, मैं मना नहीं कर रहा कि भाई मैं हंड्रेड परसेंट ठीक हूं। चलिए आगे बढ़ा जाए। चलिए सर अब हम बात करते हैं सर एबनॉर्मल लॉस फाइंड करना होगा। जो मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा ना तो क्वेश्चन कराते कराते आपको एबनॉर्मल लॉस फाइंड करना बता दूंगा कि किस तरीके से फाइंड होगा। एक हमारे सामने एबनॉर्मल लॉस वाला क्वेश्चन मिल जाए तो हम उसको कर लें, या फिर हम आज दो क्वेश्चन करेंगे, पहले नॉर्मल लॉस वाला, इसके बाद एक क्वेश्चन है, यहाँ पे कोई भी एबनॉर्मल लॉस की बात नहीं की गई है। देखा जाए, देखा जाए कहाँ है। चलिए इसी क्वेश्चन में मिल जाएगा। चलिए पहले स्टार्ट करते हैं, जो क्वेश्चन मिलता जाएगा स्टार्ट करते जाएंगे, क्या सोचे हैं। तो हमारे पास देखिए कितने कितने process account है सर यहाँ पे, बताओ फटाफट। यहाँ तो नॉर्मल भी नहीं दिख रहा है, क्वेश्चन इनकम्प्लीट है क्या? मुझे तो लग रहा है इनकम्प्लीट के टाइप का, बिल्कुल इनकम्प्लीट ही लग रहा है। एक बार देखना बुक में क्वेश्चन इनकम्प्लीट है क्या ये? 8.6 के आसपास होगा। बाकी बच्चे भी देख लो, ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट तो नहीं है कहीं। इतना ही है, इतना ही है। तो मैं कोई ऐसा क्वेश्चन ढूंढूं जहां पे एबनॉर्मल लॉस भी हो।
थर्टीन करेंगे। ये सारा क्वेश्चन जो है ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, या एक करके दिखा देंगे? चलो करके दिखा दो सर, इसके बाद एक क्वेश्चन करेंगे थर्टीन, बढ़िया वाला क्वेश्चन है ना। कितने प्रोसेस है? तीन है, ये सिंपल है तो जल्दी जल्दी कर देते हैं। जो बच्चे नए होंगे उनको आइडिया लग जाएगा कि हाँ भाई ऐसे करना है इस चैप्टर को। एक यूनिट का कॉलम, फिर एबनॉर्मल वाला करके दिखाएंगे हम। एफएम का सेमेस्टर थ्री के बहुत बच्चों के ना शायद रेगुलर का रिजल्ट आ गया, सेमेस्टर थ्री रेगुलर का रिजल्ट आ गया। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बच्चे कह रहे थे सर हमारे टेन आउट ऑफ टेन आए हैं। तो एक बार जिनके टेन आउट ऑफ टेन आए हैं, जिनके अच्छे नंबर आए हैं, वो मैसेज भी कर दीजिएगा ताकि हमें पता चले, और एक रिजल्ट का भी थोड़ा सा इमेज खींचे। हाँ हाँ, स्टोरी तो अब वो अब बहुत बच्चों का आया है, वो सेमेस्टर पाँच का भी आया है, तीन का, तो तीन वाले बच्चे स्पेशली मैसेज कर देना, ठीक है ना, कि कितने बच्चों का बताओ। लाइव क्लास में किसी का रिजल्ट आया है सेमेस्टर थ्री का आ गया रिजल्ट? क्योंकि बच्चे तो कह रहे थे सर मेरे रिजल्ट आ चुका है और बढ़िया मार्क्स आए हैं हमारे। हाँ, सेमेस्टर तीन रेगुलर, रेगुलर का तो आ गया है मेरे ख्याल। यस सर, हिमांशु कह रहा है आ गया सर, सेमेस्टर थ्री का रिजल्ट आ गया। तो वासु आपके कितने मार्क्स आए ये भी बता दो एफएम में। अभी सिर्फ bcom ऑनर्स का है सर, मैं तो पूछ रही हूँ। अच्छा, ओनली bcom ऑनर्स का है। कोई बच्चा लाइव में जैसे bcom ऑनर्स का है, मार्क्स लिखना भी देखते हैं आपके चैट को क्या नंबर आए हैं। इतने मैं क्वेश्चन फटाफट से कर देता हूँ। ये है प्रोसेस ए, इसके बाद प्रोसेस बी, बहुत आसान चैप्टर है सर ये। सी, एसओएल वालों का नहीं आया है। हाँ एसओएल का तो नहीं आया है। चलिए साहब, अब पहला कॉलम किसका होता है सर? यूनिट अमाउंट। अगर आपको पहला कॉलम में ना जैसे बोले केजी में है, जैसे यहाँ पे कुछ बताया नहीं है, हालांकि यूनिट प्रोडक्शन दे रखा है, कई बार बोले किलो में है, कई बार बोले टन में है, कई बार बोले लीटर में है, तो यूनिट की जगह पे किलो बोले तो केजी लिख देना, लीटर बोले तो लीटर लिख देना, टन बोले तो टन लिख देना, ठीक है ना। ये है मेजरमेंट का कॉलम हमारे एक तरीके से।
चलिए सर फिर से यहाँ पे unit amount unit amount unit amount और बीच में पर्टिकुलर रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो ये सवाल आ गया, कहता है from the following figure show three process account, production आपका दे रखा है। अब ये देखिएगा, चलो अब मैं एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ता हूं और क्वेश्चन में जो करेक्शन करना है मुझे मैं कर देता हूं, ठीक है, समझने के लिए। ये यहां पे प्रोडक्शन यूनिट नहीं है, इसे काट देते हैं। यहां पे ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस, ठीक है, यहां पे लिखा है ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस। अब क्वेश्चन में क्या कहना है, कहता है भैया हमने वेजेस मटेरियल लगाया, हमने ओवरहेड लगाया और नेक्स्ट प्रोसेस में हम कितने यूनिट ट्रांसफर कर पाए, बहत्तर हजार, ठीक है। तो हमने लगाया यहां पे मटेरियल वेजेस और कितने रुपए का लगाया हमने, साठ हजार आठ सौ। हमने लगाया वर्क ओवरहेड, कितने रुपए का लगाया, दस हजार, ग्यारह हजार दो सौ। और जब हमने ये काम किया तो हमारा टोटल खर्चा आया बहत्तर हजार। और कहता है नेक्स्ट प्रोसेस में यूनिट, ये यूनिट दे रखा है, तो नेक्स्ट प्रोसेस में यूनिट जो हम भेजने में कामयाब हुए वो बहत्तर हजार यूनिट भेजने में कामयाब हो गए। तो प्रोसेस किसमें जाएगा, नेक्स्ट का मतलब यहां पे आएगा सर कौन सा प्रोसेस सर, प्रोसेस बी, तो दैट इज सेवेंटी टू थाउजेंड। अब जो ये सेवेंटी टू थाउजेंड नेक्स्ट प्रोसेस में गया है तो इसका मतलब आपका इनपुट भी सेवेंटी टू थाउजेंड यूनिट रहा होगा और इसके अंदर मान लो कुछ नुकसान ही नहीं हुआ। अब ये इस प्रोसेस में आ जाएगा टू प्रोसेस, कहां से आया सर, प्रोसेस ए से। कितने आए यूनिट सर, बहत्तर हजार। कितने रुपए का, बहत्तर हजार का। इस प्रोसेस में ओपनिंग स्टॉक भी था, क्या था ओपनिंग सर, कहां दे रखा था ओपनिंग, सेकंड प्रोसेस के अंदर ओपनिंग आठ हजार यूनिट है, ये ये क्या है, यूनिट है। तो भाई साहब ये आठ हजार जो हमारे प्रोसेस के अंदर यूनिट है, तो आठ हजार यूनिट हमने ओपनिंग में डाल दिया। सर इसकी कीमत क्या होगा, तो यहां पे जब ऐसा क्वेश्चन होता है तो ऐसे सिचुएशन में जो पिछले वाले प्रोसेस का जो रेट निकलता है वही रेट अगले वाले प्रोसेस का ओपनिंग स्टॉक का भी और क्लोजिंग स्टॉक का भी मान लिया जाता है, अगर रेट नहीं गिवन है तो। तो यहां पे देखा जाए तो रेट कैसे निकालेंगे सर, टोटल कॉस्ट आ गया बहत्तर हजार और उससे हम बनाने में कामयाब हो गए कितने यूनिट सर, बहत्तर हजार यूनिट। तो यहां पे रेट एक रुपए आया है, तो इसलिए मैंने यहां पे आठ हजार को, आठ हजार को मैंने किससे मल्टीप्लाई कर दिया साहब, एक रुपए से। अब यहां पे फिर से हमारा फिर से मटेरियल लगा, सर मटेरियल कितने का लगा? मटेरियल लगा यहाँ पे सर चौबीस हजार का। मटेरियल चौबीस के बाद फिर वर्क कॉस्ट भी लगा और इसे आठ हजार लिख दें, और फिर वर्क कॉस्ट भी लगा, वर्क ओवरहेड कितने रुपए का लगा वर्क ओवरहेड सर? दस पांच सौ का। अब हुआ यूं कि हमने टोटल जो इनपुट डाला था वो डाला था कितने का सर? अस्सी हजार का। अब देखो मैंने टोटल, टोटल यानी सर पिछले प्रोसेस से आया था, एक तो ओपनिंग स्टॉक हमारे पास पहले से ही था सर, कितने थे ओपनिंग स्टॉक सर? आठ हजार। और हमने लास्ट प्रोसेस से यानी प्रोसेस ए से लिया था, प्रोसेस ए से लिया था बहत्तर हजार। तो मैंने टोटल जो सामान लगाया यूनिट के टर्म्स में बात करूं तो अस्सी हजार। अब अस्सी हजार तो सामान लगाया है, अभी बन के थोड़ी ना तैयार हुआ। इसको हमने क्या करा, एक मशीनरी के अंदर प्रोसेस होने के लिए डाल दिया। जब प्रोसेस होने के लिए डाला तो नेक्स्ट प्रोसेस में हमने भेज दिया, इसमें से ही निकाल के कितने भेज दिए सर? क्वेश्चन कहता है नेक्स्ट प्रोसेस के अंदर गया पिछहत्तर हजार, इसी में से निकाल के पिछहत्तर हजार नेक्स्ट प्रोसेस में भेज दिए, ओके। और इसी में से ही क्लोजिंग स्टॉक भी बचा हमारा, कितने का बचा क्लोजिंग स्टॉक? दो हजार का। तो देखा जाए तो हम जो बनाने में कामयाब हो पाए सतहत्तर, होना तो ये चाहिए था कि अगर मैं नेक्स्ट प्रोसेस में पिछहत्तर हजार भेज रहा हूं तो अस्सी हजार लगा के अगर नेक्स्ट में पिछहत्तर भेज रहा हूं तो बचा हुआ तो हमारे पास पांच हजार होना चाहिए ना जेन्युइन। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि बचा हुआ सर दो ही हजार है, तो इसका मतलब सर बाकी हम अस्सी हजार में से अगर सतहत्तर हजार बनाने में कामयाब हुए तो बाकी का हमारा लॉस हो गया। और ये वेट लॉस कह लो, नॉर्मल लॉस कह लो, कितने का लॉस हो गया हमारा सर? तीन हजार रुपए का नॉर्मल लॉस हो गया। अब इस नॉर्मल लॉस को बेचा जा सकता है या नहीं बेचा जा सकता, ऑलवेज क्वेश्चन बताएगा। अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए अब आ जाइए सर, क्वेश्चन इस पे बिल्कुल चुपचाप है, क्वेश्चन एकदम चुप्पी बांधे है कि हम नहीं बताएंगे कि ये नॉर्मल लॉस वाला पार्ट क्या हुआ। तो हम सिंपल बाय साइड में लिख देते हैं सर, बाय साइड में नॉर्मल लॉस, और normal loss that is three thousand unit के टर्म्स में और रुपीस के टर्म्स में भैया बिका ही नहीं है, ये मान लेते हैं। तो सर अभी आपने अंडे वाला एग्जांपल दिया था उसमें तो बेच रहे थे, तो मेरा ये मानना है कि नॉर्मल लॉस बिक भी सकता और नहीं भी बिक सकता, डिपेंड ऑन के गुड्स किस टाइप का है आपका, है ना, गुड्स किस टाइप का है, तो उसके हिसाब से। अब बाय साइड में हमारा क्लोजिंग स्टॉक भी आ जाएगा sir, closing stock sir closing stock कितने बताए क्वेश्चन में? दो हजार यूनिट। सर दो हजार यूनिट का रेट कैसे निकालोगे? तो मैंने कहा जो ओपनिंग का रेट होगा वही क्लोजिंग का मानना है आपने दो हजार, ठीक है ना। इसके बाद बाय साइड में आ जाएगा हमारा नेक्स्ट प्रोसेस में जाएगा, तो प्रोसेस, प्रोसेस सी में चला जाएगा। नेक्स्ट प्रोसेस में कितने चले गया? पिछहत्तर हजार यूनिट। अब इस पिछहत्तर हजार यूनिट की कीमत कितनी होगी वो बैलेंसिंग फिगर निकाल के बता सकेंगे हम आपको। तो सर बहत्तर हजार, अस्सी हजार, आठ हजार, चौबीस हजार, दस पांच सौ, तो ये आ गया हमारा one one four five double zero.
One one four five double zero. और ये है सर दैट इज अस्सी हजार, माइनस कर दिया सर दो हजार, माइनस दो हजार तो एक सौ बारह पांच सौ, ठीक है। अब सर अगेन तीसरे प्रोसेस में जा चुके हैं, तो यहां पे हमारा बाय साइड में बताओ क्या लिखेंगे, कौन बताएगा? मैं टू साइड में लिखना चाहता हूं प्रोसेस। अब बताओ यहां प्रोसेस ए लिखूं, बी लिखूं, सी लिखूं, क्या लिखूं? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ। ए लिखूं, बी लिखूं, सी लिखूं? सर रुक गई वीडियो, सर वीडियो रुक गई, अभी भेजते हैं इसको, क्या चक्कर चल रहा है भाई साहब। क्या सभी बच्चों की वीडियो रुक रही है? हाँ बच्चे तो बता रहे हैं अभी, तो कैसे माने रुक रही है? एक बार जिन बच्चों का वीडियो रुक रहा है ना, एप्लीकेशन क्लोज करिए, चालू करिए, एकदम परफेक्ट चल जाएगा। तो बच्चे कह रहे हैं सर मुझे पता है आप बी लिखो, आप बी लिखो, ओके जी बी लिखो। अब यूनिट भी बता दो, चलो कितना लिखें, यूनिट भी बता दो। सर तीन हजार वाले पर रुक गई, कोई बात नहीं, अभी दोबारा से बता देंगे, ठीक है। अब यूनिट बता दीजिए, यूनिट कितने लिखे हैं? समझ में नहीं आ रहा मुझे यूनिट कितना लिखना चाहिए। अस्सी हजार लिखें, बहत्तर हजार लिखें, तीन हजार लिखें, दो हजार लिखें, सेवेंटी फाइव थाउजेंड लिखें, बताओ क्या यूनिट आना चाहिए। इस प्रोसेस से इस प्रोसेस में कितने यूनिट गया? सर पिछहत्तर हजार। अंजलि का जवाब सबसे तेज आया और कहा कि सर इस पे लिख दो आप सेवेंटी फाइव थाउजेंड और रुपया कितना लिखना है? एक लाख बारह हजार पांच सौ। सर मजे की बात, यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक भी है। ओपनिंग स्टॉक कहाँ दे रखा है सर? ये देखो यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक, इतना भारी भरकम opening stock, oh my God, कितने ओपनिंग स्टॉक? तैंतीस हजार यूनिट। कहीं गलत तो नहीं है मेरे में? तैंतीस हजार यूनिट। लेकिन सर इसका क्या रेट लगाओगे? तो मैंने कहा भैया तैंतीस हजार यूनिट जो पिछले प्रोसेस का रेट आया था निकल के, इस प्रोसेस का जो रेट निकल के आया वही होगा। तो एक सौ बारह डिवाइडेड बाय कितना आया? वन पॉइंट फाइव। तो इसको वन पॉइंट फाइव से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो दैट इज हमारा आ जाएगा पॉइंट फाइव। तैंतीस हजार को करो, तैंतीस हजार, forty nine thousand five hundred. Okay, अब इसके अंदर टू मटेरियल भी लगा, मटेरियल भी लगा। बच्चे कह रहे हैं सर जब प्रोसेस में यूनिट डाल ही दिया ओपनिंग स्टॉक तो मटेरियल क्या काम कर रहा है? जब भी नेक्स्ट प्रोसेस में जाते हैं तो उसमें कुछ मटेरियल लगेगा, नहीं तो नेक्स्ट प्रोसेस में भेजेंगे क्यों? अगर मैंने अगले प्रोसेस में भेज दिया इसको पैकिंग करने, तो पैकिंग का मटेरियल ये तो बन के तैयार हो गया। लेकिन हमेशा याद रखना जब अगले प्रोसेस में जाता है तो मटेरियल कम लगता है हमारा जनरली। अब देखो मटेरियल कितना लगा है, वैसे तो इसमें ज्यादा आ रहा है लेकिन जनरली कम लगता है हमारा। तो कितना आ गया? फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड। और वर्क ओवरहेड, वर्क ओवरहेड कितने आ गए sir? Work overhead, work overhead कोई बता दो, वर्क ओवरहेड बारह हजार। और क्वेश्चन अब बताओ, मैं आपके ऊपर एक जिम्मेदारी दे रहा हूं कि कितने यूनिट हमारा यहां बन के तैयार हुआ जो हमारा फिनिश होगा। कहता है भैया हमारे बच गए कितने? ग्यारह। तो मैं पहले तो लिख दूं बाय क्लोजिंग ग्यारह हजार। इसका रेट क्या क्या होगा? ग्यारह हजार इंटू में क्या होगा? वन पॉइंट फाइव, तो ग्यारह हजार प्लस पचपन सौ, सोलह हजार पांच सौ, सोलह हजार। यहां तक आपको बात समझ में आई? सभी बच्चे को यहां तक बात समझ में आई? अब आपको चैलेंज दे रहा हूं, नॉर्मल लॉस है कि नहीं है भगवान जाने, ये आपके ऊपर मैंने छोड़ा। नॉर्मल लॉस निकाल के बता दो है या फिर नहीं है, क्योंकि सवाल कहता है अगले प्रोसेस में हम छियानवे हजार यूनिट भेजने वाले हैं। नेक्स्ट प्रोसेस यानी फिनिश गुड्स में छियानवे हजार फिनिश गुड्स बोल रहा है, छियानवे हजार है और फिनिश गुड्स छियानवे हजार है, और टोटल यूनिट कितने थे सर ये बता दो। ओ माय गॉड, टोटल यूनिट तो बहुत ज्यादा है, यानी तैंतीस हजार, एक लाख आठ हजार यूनिट है सर, एक लाख आठ हजार यूनिट है। खर्चे भी मैं जोड़ लेता हूं आपके, आप नॉर्मल लॉस निकाल के बताओ कितने होते हैं। अट्ठावन पांच सौ, ये आ गया दो लाख बत्तीस हजार। कोई बच्चा है जो कि बता पाए नॉर्मल लॉस? ये टोटल है, एक मिनट, ग्यारह पच्चीस सौ, ग्यारह पच्चीस, दो बत्तीस पांच सौ। मुझे नॉर्मल लॉस कोई बता दो। दो बत्तीस, नीचे एक बार देखना कोई है क्या नीचे, दरवाजा तो लॉक था नीचे। सर वेस्टेज हजार यूनिट होगा, हजार यूनिट होगा, हजार यूनिट, हर्ष ने बता दिया, अंजलि ने बता दिया और मीनाक्षी ने बता दिया, अमन ने बता दिया, हजार यूनिट होगा, हजार। तो सर एक बार चलो चेक कर लिया जाए हजार यूनिट कैसे आया। तनीषा ने बता दिया हजार यूनिट, कह रहे हैं बच्चे हजार यूनिट चेक करें साहब, एक लाख आठ हजार यूनिट थे, प्रोसेस करते करते इसमें से हम निकालने में कामयाब हो गए मात्र छियानवे हजार, और कह रहे हो ग्यारह हजार क्लोजिंग बचा है। इसका मतलब माइनस कर दो ना, इसमें से माइनस कर दो एक लाख आठ हजार माइनस छियानवे हजार तो अगले प्रोसेस फिनिश प्रोडक्ट और माइनस ग्यारह हजार, तो जवाब आ गया सर एक हजार। जिन जिन बच्चों ने एक हजार बताया उसका आंसर एकदम ठीक है, वो बच्चे अपने आप को शाबाशी दे सकते हैं कि सही किया है। अब बाय साइड में क्या लिखूं, फिनिश गुड्स, क्योंकि क्वेश्चन कहता है कि जब तक प्रोसेस करते रहो करते रहो जब तक कंप्लीशन नहीं हो जाए, तो कंप्लीशन हो गया तो फिनिश गुड्स हो गए। कितने फिनिश गुड्स में जाएगा, छियानवे हजार, तो ये तो आ गया पूरा एक लाख आठ हजार।
तो आ जाइए दो लाख बत्तीस पाँच सौ माइनस एक हजार माइनस सोलह पाँच सौ, तो ये आ गया दो लाख पंद्रह हजार, दो लाख पंद्रह हजार। लो जी लो, हमारा तीनों प्रोसेस हो गया कंप्लीट। हम नॉर्मल लॉस एबनॉर्मल लॉस तो नहीं देख पाए अभी, बट हमने प्रोसेस को समझ लिया कि किस तरीके से चल रहा है। किसी बच्चे को इस वाले क्वेश्चंस में कोई डाउट? फिर बच्चे कह रहे थे सर हाउ टू स्टडी एक बार बता दो, तो मैं भी बता दूंगा उसके बाद कि कैसे पढ़ना चाहिए आपको। सभी स्टूडेंट को क्लियर है सर, कोई डाउट नहीं है सर? चलिए चलिए सर, अब मैं एक बार आप लोगों का स्टडी प्लान बता दूं सर कैसे पढ़ना है। प्रोसेस सी का 1.5 कैसे आया बता दीजिए। प्रोसेस सी का 1.5, ये जो हमारा पिछला प्रोसेस निकला, यानी जो इसकी कॉस्टिंग निकली उसी को 1.5 सबको लेके चले हैं। जो ये कॉस्टिंग है मतलब इस प्रोसेस का सी का 1.5 कैसे आया, इसको डिवाइड इस यूनिट से कर दिया तो ये आ गया 1.5, उसी को आगे लेके चल रहे हैं। चलो।